Hello friend, graphic teaching art में आपका स्वागत है। आज मैं आपको फ्लैश के अंदर रंगोली बना के स्क्रिप्ट 3.0 में मैं कुछ बना के दिखा रहा हूँ। तो जैसे मैंने पेन टूल लिया, पेन टूल से मैं यहाँ कोई एक शेप बनाता हूँ। तो जैसे जैसे मैंने इस पेन टूल से इस तरीके से कोई शेप बनाई, जैसे मैं शेप बनाता हूँ। अब आप इसको जैसे सिलेक्ट करते हैं, जैसे मैंने सिलेक्ट किया और यहाँ कोई कलर फिल कर दिया। कलर फिल करने के बाद आप यहाँ डबल क्लिक करते हैं तो इसकी जो आउटलाइन है ये सारी की सारी सिलेक्ट हो जाएगी। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद अगर आप चाहें तो यहाँ शेप को चेंज भी कर सकते हैं। और मैं यहाँ डबल क्लिक करता हूँ और मैं सीन सॉरी सबसे पहले मैंने किया F eight movie click, double click करता हूँ, सिंबल वन में जाता हूँ। अब मैंने यहाँ किया एक न्यू लेयर्स और इंपोर्ट टू लाइब्रेरी या कंट्रोल आर इंपोर्ट भी कर सकते हैं। तो कंट्रोल आर इंपोर्ट करता हूँ तो ये मैं यहाँ से कोई भी पिक्चर लेके आ सकता हूँ। तो जैसे मैंने डेस्कटॉप पे पहले से ही कोई पिक्चर लेके रखी हुई है, तो जैसे मैं ये पिक्चर लेके आता हूँ, इसका साइज़ थोड़ा छोटा किया। साइज़ को छोटा करने के बाद अब मैं यहाँ इसको करता हूँ एफ एट, सेंटर पे पॉइंट पे क्लिक करके ओके करता हूँ। और मैंने इसको किया 25 फ्रेम तक दोनों को सिलेक्ट किया और एफ सिक्स मैं यहाँ कर देता हूँ। ये राइट क्लिक करके की फ्रेम, ये बात एक ही है। क्रिएट क्लासिक ट्यून, यहाँ पर भी मैं लास्ट में क्रिएट क्लासिक ट्यून देता हूँ और बीच में सिलेक्ट करके मैं यहाँ देता हूँ सी डब्ल्यू, तो ये इस तरीके से घूमता हुआ दिखाई देगा। अब लेयर वन को ऊपर रखता हूँ, मैंने राइट क्लिक करके मास्क किया तो ये इस शेप के अंदर इफेक्ट आता हुआ दिखाई देगा आपको। अब इस पॉइंट को मैं कोने पे रखता हूँ, कॉपी करता हूँ और पेस्ट इन प्लेस करता हूँ, इस तरीके से पेस्ट कर देता हूँ। ऐसे ही मैंने ये इस तरीके से पेस्ट करा। पेस्ट करने के बाद अगर आपको जल्दी काम करना है तो इन सारों को सिलेक्ट करते हो, control C copy, paste in place, और ये जो सेंटर का पॉइंट है इसको मैं यहाँ कोने पे रखता हूँ और रोटेट कर देता हूँ जल्दी कॉपी करने के लिए। ऐसे फिर दोबारा मैंने पेस्ट इन प्लेस, इसको मैंने यहाँ सेंटर पे रखा और ये रोटेट कर दिया। इस तरीके से आप रोटेट कर सकते हैं। अब हम इसमें क्या करते हैं, अब हम करते हैं यहाँ जाके कंट्रोल एंटर, तो ये ऐसे इस तरीके से इफेक्ट दिखाई देगा आपको। अगर आप चाहें तो इन सारों को सिलेक्ट करके इस शेप को थोड़ा सा चेंज कर सकते हो, साइज को बड़ा करना चाहें बड़ा कर सकते हैं आप। अब जैसे मैंने इस पर कंट्रोल एंटर किया, जैसे तो ये इस तरीके से रंगोली टाइप का आपको दिखाई देगा। इस तरीके से आपको ये रंगोली टाइप की बना सकते हैं। अब मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब मैंने डेस्कटॉप पे कोई भी नाम दिया, जैसे मैंने इंडेक्स दिया, F L A file original file होती है, सेव करता हूँ। जब मैं कंट्रोल एंटर करता हूँ तो इसकी जो एस डब्ल्यू एफ फाइल है ये ऑटोमेटिक बन जाएगी। और ये देखिए आप, ये एस डब्ल्यू एफ फाइल बन गई। तो ये इस तरीके से आप कोई भी एनिमेशन बना सकते हैं। धन्यवाद। आपको ये मूवी कैसी लगी आप हमें ज़रूर बता सकते हैं। धन्यवाद।